सीएम बनने को लेकर फिलहाल अजीत पवार ने जो कहा है उससे ये तो साफ हो गया है कि वो भी सीएम पद को लेकर कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर मन में कहीं ना कहीं खुद को भी उसके लायक समझ रहे हैं। सीएम एकनाथ शिंदे को भले ही महायुति का चेहरा बनाया गया है, मुख्यमंत्री फेस उन्हें चुना गया है, उन्हीं के नेतृत्व पर महायुति चुनाव लड़ रही है जिसमें bjp, एकनाथ शिंदे गुट और अजीत पवार की ncp शामिल है। लेकिन अजीत पवार ने हाल ही में एक बैठक में खुलेआम जी हाँ पूरे हिंदुस्तान को सुनाते हुए कह दिया है, सार्वजनिक मंच पर सीएम फेस बनने को लेकर, सीएम पद पाने को लेकर, मुख्यमंत्री बनने को लेकर कि वो फिलहाल इस मुद्दे पर सोच ही नहीं रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्होंने सीएम बनने के खिलाफ कहा, उन्होंने एक बार भी ये नहीं कहा कि वो सीएम बनने को इच्छुक नहीं। उन्होंने कहा चुनावी नतीजे आएंगे, इसके बाद इस पर बैठक होगी और तब सभी लोगों की जो राय होगी, जो सभी का मत कहेगा वही फैसला होगा। लेकिन शिंदे के खिलाफ भी वो नहीं है, ये भी उन्होंने कहा। वैसे सवाल उनसे यही किया गया था क्या वो डिप्टी सीएम के पद पर ही सीमित रहना चाहते हैं या फिर आगे राजनीति में सीएम फेस, सीएम पद पर भी वो विराजमान होना चाहते हैं। इसी पर अजीत पवार ने फ्रेंडली तरीके से जवाब दिया। वैसे महायुति में फ्रेंडली फाइट सीट शेयरिंग को लेकर पहली थी और उसके बाद नवाब मलिक को लेकर ये फाइट काफ़ी बढ़ी, जिसके बाद अजीत ने bjp का समर्थन किया है और नवाब के नामांकन को वापस लेने की तरफ अपना पहल किया है। यानी कि ना सिर्फ शिवसेना एकनाथ शिंदे का गुट बल्कि bjp का गुट भी अपने साथ चाहते हैं अजीत। फिलहाल उनके मन में यही है कि किसी भी तरह से महायुति को आगे बढ़ाया जाए और चुनाव में जीत हासिल किया जाए, किसी भी तरह की मतभेदों को दूर कर एक साथ मिलकर चुनाव लड़कर जीत अपने पक्ष में लाया जाए। NEXT9NEWS report.